है लो फ्रेंट्स वेल्कम टेव यूट्व चैनले नॉलजी इनफो आज हम बात करने वाले हैं करोना वाइरस में के महामारी खत्रे के बारे में सासद हम आपको बात करेंगे 21 दिनों का जो लॉकडाउन हुआ है उस लॉकडाउन के विसे हम बात करेंगे करोना महामारी की खत्रे से देश को बचाने के लिए प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी ने मंगलवार को आधी रात के पूरे देश में 21 दिन यानि की 14 अपरेल तक लोगड़ान के खोशना की है जहज 72 घंटे के बाद राष्ट के नाम दूसरे में प्रदान मंत्री ने कहा कि देश और नागरिकों की जीवन की रक्षा के लिए समाजिक दूरी के इलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं है उन्होंने लोगों से अपने घरों को लक्षमन देखा बनाने की अपील करते हुए कहा जान लें कि बादान मंत्री ने महा मारी उद्दीस के लिए अग्मी परिक्षा बताते हुए इससे निपटने के तयारी के लिए 15,000 करोड रुपए का पैकेजी खोशना की परिदान मंत्री ने कहा ये लोगडाउन एक दरह का कर्फुव ही है ये लोगडाउन एक परिएखान के कर्फ्यॵ ही है लेकिन जनता कर्फ्यॵ से सकत है। ऐसा सोचना गलत है कि समाझी की दूरी केवल बिमार व्यक्ति के लिए ही है ये धेर और अनुसासन बनाए रखने क समय है अफवाओं पर ध्यान ना दें बिना डॉक्टर की सला से दवा ना काई जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है उसे रात्मिक्ता देनी होगी उन्होंने लोगों से अपील की कि वो जहाँ हैं वहीं रहें और घरों में रहें ब्रधान मंतरी ने कहा मुझे यकीन है कि भ जितना भी है वोट 21 दिनों के लिए मतलब जितनी भी यह प्रिशाशन है 21 दिनों के लिए अभी तो घोशन हुई है जो कि मोदी जी ने कहा है कि जहां पर करोना का मतलब उन्होंने बता है कि कोई रोड पर ना निकले जाना कियेगा इसमें बता है कोई रोड पर ना निकले तो यह जो है 21 days यानि कि इंडिया अंडर लॉक्डाउन for 21 days यानि कि 21 दिनों के लिए लॉक्डाउन है जहां पे सारी जहां पे सभी लोगों को निर्देश दिया गया है कि वो 21 दिनों तक जो है वो अपने घर से बिल्कुल भी ना निकले तो फ्रेंट्स मैं भी आपसे अपी निर्देशन उसार जो आप से कहा गया है उसका निर्देशन उसार आप पालन कीजिए जिससे कि यह करोना वाइरस जैसी बड़ी बिमारी हमारे हिंदुस्तान में किसी भी व्यक्ति को नुक्सान ना पहुदा सके थैंक्यों फ्रेंट्स से दिया आपको हमारे वीडियो पस